बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। अच्छा जी, लेक्चर नंबर 25 22 सॉरी, और जहाँ से हमने अपना आगाज़ किया था इस सफ़र का कि जी हम लोगों ने कंपनी बनाने से बात स्टार्ट की कि यार कंपनी कैसे बिल्टअप होती है, कैसे इनकॉर्पोरेशन होती है, कैसे आगे चलती है। आज अब हम अपने लास्ट टॉपिक की तरफ मूव कर रहे हैं, यानी लास्ट चैप्टर की तरफ, और जिसमें टॉपिक डिस्कस होगा कि जो कंपनी हमने इतने महीने पहले बनाई थी उसको बंद कैसे करना है, यानी उनकी वाइंड अप कैसे करनी है, कंपनी को क्लोज डाउन कैसे करना है। तो वाइंडिंग अप के तीन मेथड्स हैं, तीन वेज हैं जिसमें कंपनी को वाइंड अप किया जा सकता है। नंबर वन, कोर्ट खुद आपकी नॉन कंप्लाइंसेस की बेस के ऊपर कोर्ट क्लोज करवा दे, ठीक है। वैसे कोर्ट के अलावा, नॉन कंप्लायंसेस के अलावा भी कई मल्टीपल रीजंस हैं जिसमें कोर्ट इन्वॉल्व हो जाता है, लेकिन मेजर एक्सपोज मैं कहता हूं कि नॉन कंप्लायंस की वजह से से कोर्ट, खाली मैं कह रहा हूं नॉन कंप्लायंस खाली मेन सोल रीजन नहीं है, मल्टीपल अदर रीजन है जिनके थ्रू कोर्ट इन्वॉल्व होता है और आपकी कंपनी को वाइंड अप कर देता है। लेकिन सपोज मैं कहता हूँ नॉन कंप्लायंस के केस में मैं एक एलिमेंट डिस्कस कर लेता हूँ कि कोर्ट क्लोज कराने आ जाएगा आपकी कंपनी को। Second, voluntary, voluntarily, voluntarily means by members, member खुद क्लोज डाउन करने की तरफ चलेंगे कंपनी को। और number third is under the supervision of court, के कंटिन्यू तो है लेकिन कोर्ट की सुपरविजन में होगी, कोर्ट नहीं करवा रहा क्लोज, लेकिन अब चूंकि क्लोजिंग हो रही है, इसमें भी क्रेडिटर क्लोज करा रहे हो, क्रेडिटर वाइंड अप करा रहे हो, तो उसके केस में कोर्ट की सुपरविजन में ये काम हो रहा होगा। तो तीन वेज हैं, कोर्ट क्लोज करवा दे, वाइंड अप करवा दे, मेंबर वॉलंटरी वाइंड अप कर दें, या फिर सुपरविजन के अंदर कंपनी जो है वो वाइंड अप हो जाएगी। अच्छा, इस चैप्टर का पैटर्न क्या रहेगा? अगर हम जिस तरह बात पढ़ने जा रहे हैं कि वाइंडिंग अप की, तो पहले हम इस चैप्टर के अंदर बेसिक बात पढ़े होंगे वाइंडिंग अप के हवाले से, फिर हम बात पढ़ेंगे कि कौन कौन सी रीजंस हैं जिसकी वजह से कोर्ट आपकी कंपनी को वाइंड अप करा देता है, फिर हम पढ़ेंगे वॉलंटरी वाइंडिंग अप किस पैटर्न में हो सकती है, सुपरविजन किस पैटर्न में आएगी, और फिर इंपॉर्टेंट बात कि ये सब होना है, प्रोसेस क्या होगा, प्रोसीजर क्या होगा, कैसे लिक्विडेटर जंप इन करता है, कैसे प्रोविजनल मैनेजर आता है, क्या प्रोसीजर्स परफॉर्म करता है, कितनी देर में परफॉर्म करता है, उसके पैसे कैसे दोगे, यानी अपॉइंटमेंट कैसे होगी, वो प्रोसीजर कैसे परफॉर्म करेगा, कंपनी को फाइनली क्लोज कैसे करवाएगा। तो ये हमारे इस सिलेबस के, इस चैप्टर का सिलेबस होगा। तो मैंने आपको बता दिया कि हम लोग डिस्कस किया करेंगे इन तीन ऑप्शंस के साथ कि वो कौन सी रीजंस हैं जिनकी वजह से वाइंडिंग अप हो रही है। पहले हम समझ लेंगे शुरू में थोड़ा सा कि वाइंडिंग अप से मुराद क्या है, ठीक है। फिर उसके बाद हम पढ़ रहे होंगे रीजंस क्या हैं, किन रीजन की बिना पर कोर्ट वाइंडिंग अप करवा देगा, कौन सी रीजंस में वॉलंटरी वाइंडिंग अप हो जाएगी, कौन सी रीजंस में सुपरविजन आ जाएगी। फिर वो आएगी तो दो लोग इन्वॉल्व होते नजर आते हैं, प्रोविजनल मैनेजर और ऑफिशियल लिक्विडेटर। ये कौन से लोग हैं, इनके बारे में बात करेंगे इंशाल्लाह। ये मोर और लेस एक पर्सन भी होता है, यूजुअली एक ही पर्सन होता है, लेकिन टाइमिंग का डिफरेंस है। तो प्रोविजनल मैनेजर और ऑफिशियल लिक्विडेटर की अपॉइंटमेंट, फिर इसके अंदर भी बातें आएंगी कि इसकी अपॉइंटमेंट कैसे होगी, इस पर्सन की अपॉइंटमेंट कैसे होगी, अपॉइंटमेंट के अलावा इनकी रिम्यूनरेशन कौन तय करेगा, यानी यूँ कह लेता हूँ आसान लफ्जों में सैलरी कौन तय करेगा, सैलरी भी होगी। अच्छा, ये अपना काम टाइमलाइन कितने वक्त में मुकम्मल करेंगे, कितने टाइम फ्रेम में मुकम्मल करेंगे, रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट क्या होगी, ठीक है। सो हम इस तरह की बातें पढ़ रहे होंगे और ऐसा हम हर केस में कहीं ना कहीं देख रहे होंगे, तीनों केसेस में देख रहे होंगे, ठीक है। तो हमारा, और फिर हम जब बात कर रहे होंगे कि रीजंस क्या हैं, तो रीजन में जब हम कहेंगे कि अच्छा कोर्ट कैसे वाइंड अप करेगा, तो उसकी सर्कमस्टांसेस डिस्कस करेंगे। रीजन मींस, रीजन का एम्बिट बहुत बड़ा है, reason means the circumstances, reasons means their circumstances, ठीक है जी। तो चलो जरा इस चैप्टर का आगाज करते हैं। मैंने आपको जरा संभाल दी, सिखा दिया कि इस चैप्टर के अंदर हम पढ़ने क्या जा रहे हैं। लो जी, तो कहता है the term winding up of a company may be defined as the proceedings by which the company is dissolved. कहता है उस प्रोसीडिंग्स का चल जाना और प्रोसीडिंग के रिजल्ट में कंपनी क्या होगी, डिसॉल्व हो जाएगी, मतलब the life of a company is put to an end. The winding up of a company is also called the liquidation of the company. Winding up को ही लिक्विडेशन भी कहा जाता है, इसीलिए जो बंदा बंद कराने आता है कंपनी कोर्ट की तरफ से या अदर देन that, उसे ऑफिशियल लिक्विडेटर कहा जाता है। During this process the asset of the company are disposed of, ठीक है, एसेट सारे खत्म कर दिए जाएँगे, रियलाइज कर लिया जाएगा उन्हें कैश में। The debts of the company are paid out, और पैसे वापस जिनके देने थे पे कर दिए जाएँगे ऑफ द रियलाइज्ड एसेट्स, बात समझ आ रही है। और from the contributories and if any surplus is left it is distributed among the members in proportion to their share holding in the company. तो देखो, उसने अगर आपको याद हो तो ये बात हमने बड़ी दफा डिस्कस की थी कि कंपनी के केस में होता क्या है, जब वाइंडिंग अप हो रही है तो सबसे पहले आपके एसेट्स बिकेंगे, आपके एसेट्स को बेचा जाएगा, आपके एसेट्स को मैंने वर्ड यूज किया था रियलाइज्ड किया जाएगा, किसमें, कैश में बेच दिए जाएँगे। कहा जाएगा से मैं कहता हूं अज्यूम करें 100 मिलियन के एसेट बिके, फिर कहा जाएगा अच्छा आपकी लायबिलिटीज कितनी हैं, फिर वो लायबिलिटी से मैं कहता हूं 70 मिलियन की है, तो टोटल नेट एसेट्स कितने बचे? इसी नेट एसेट्स को वो नाम दे रहा है बेटे सरप्लस का। अगर कम होते तो कहता डेफिसिट, अगर पॉजिटिव फिगर आएगी तो वो सरप्लस, अगर अगर कम फिगर आ जाए एसेट्स कम हो और लायबिलिटीज ज्यादा हो तो डेफिसिट से यहाँ पे 30 का सरप्लस आ जाएगा। अभी जो पैसे बच गए, कंपनी तो बंद हो रही है, तो जो पैसे बच गए किसको बेटा, वही मेंबर जो उस वक्त जो कि डेफिसिट में कंट्रीब्यूट करने वाले थे to up to the extent of unpaid amount of share capital. याद होगी आपको बात, इस पर बड़ी डिटेल बात हुई थी कि अनपेड अमाउंट तक लायबल होते हैं, उसके बाद उनकी कोई लायबिलिटी नहीं होती। तो यही पैसा फिर किन में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा? शेयर होल्डर्स में, जो मालिक हैं उसके। अब शेयर होल्डर में डिस्ट्रीब्यूट करें, किस रेशो में डिस्ट्रीब्यूट करें? जो उनकी कैपिटल रेशो है, यानी वही रेशो उसी में डिस्ट्रीब्यूट कर दो जिसमें उन्होंने कैपिटल कंट्रीब्यूट किया है, उसी रेशो में ये सरप्लस डिस्ट्रीब्यूट कर दो। अगर डेफिसिट होगा तो फिर कुछ नहीं मिलेगा। सपोज यही सिचुएशन हो लेकिन हालात खराब हो और ऐसा कुछ हालत आ जाए कि ट्वेंटी का ट्वेंटी का डेफिसिट आ जाए, तो मैंने बताया हुआ है डेफिसिट के केस में मेंबर किस हद तक लायबल होते हैं? Only up to the unpaid amount of share capital. Personal pocket से कोई मेंबर कुछ पे नहीं करेगा। अच्छा, अब एक और चीज समझ लें, हमने ये बात पढ़ी थी कि एक शेयर का मतलब है वो बंदा मेंबर बन जाएगा कंपनी का। और बेटा जब ये कंपनी डूब रही होती है, ये जब कंपनी डिसॉल्व हो रही होती है, ये जब कंपनी वाइंड अप हो रही होती है, तो इसी मेंबर चुने, चूंकि इस मेंबर ने कंट्रीब्यूट करना होता है इन दी एसेट्स, कंट्रीब्यूट किस तरह, कंट्रीब्यूशन क्या होगी इनकी, up to the unpaid amount of share capital, तो उस हद तक कंट्रीब्यूशन करनी है ना, तो इसीलिए इस मेंबर का दूसरा नाम दे दिया जाता है, उसे कहा जाता है कंट्रीब्यूटरी। इसी मेंबर को कहा जाता है contributory. At the time of dissolution of the company और at the time of the winding up of the company, the same member will be called the contributory. तो अब ये लाइन आपको समझ आ गई होगी कि उसने लिखा कि जितने भी एसेट्स हैं वो डिस्पोज ऑफ कर दिए जाते हैं, कैश रियलाइज कर लिया जाता है, डेट को पे ऑफ कर दिया जाता है, और अगर कोई सरप्लस बच जाए it is distributed among the member in the proportion to their share holding in the company. तो जो उनकी शेयर होल्डिंग होती है उसमें बांट दिया जाता है। The process of winding up begins after the court passes the order for winding up or a resolution is passed for voluntary winding up. अच्छा जी, winding up start कहाँ से होगी? ये इसके लिए एक टेक्निकल वर्ड यूज किया जाता है और वो कहा जाता है commencement of winding up. भाई कब स्टार्ट होगी? तो सबके केस में डिफरेंट डेट है कमेंसमेंट की। बेटा देखो जरा गौर करो, ये तीन केसेस हैं। कोर्ट के केस में वाइंडिंग अप कब स्टार्ट होगी? जब कोर्ट ऑर्डर कर देगा। मेंबर के केस में वाइंडिंग अप कब स्टार्ट होगी? जब मेंबर रेजोल्यूशन पास कर देगा अपनी मीटिंग के अंदर that we have planned या we decided to wind up the company, we decided for the winding up या डिसोल्यूशन ऑफ द कंपनी। तो इसका मतलब है हर केस में, इस केस में मैं क्यों मेंशन नहीं कर रहा क्योंकि हो सकता है इस केस में क्रेडिटर पास कर रहे हो रेजोल्यूशन, तो फिर जिस डेट पे क्रेडिटर पास कर रहे हैं वही डेट ऑफ वाइंडिंग अप बन जाएगी। सॉरी मेरा पाँव कुछ इतना कंफर्टेबल नहीं है आज भी। अच्छा जी, so by court, court order जब आएगा, जो डेट ऑफ कोर्ट ऑर्डर होगी वही कमेंसमेंट डेट होगी वाइंडिंग अप की। रेजोल्यूशन पास कर ली, जिस दिन रेजोल्यूशन पास कर ली जो डेट ऑफ रेजोल्यूशन है वही date of commencement of winding up होगी। इस केस में भी सेम सिनेरियो। तो बेटा ये जो लाइन लिखी हुई है ना, ये इनफैक्ट उसने इस पैटर्न के अंदर लाइन लिखी है। उसने कहा the process of winding up begins after the court passes the order for winding up in case of dissolution by the court और a resolution is passed for voluntary winding up, या वॉलंटरी वाइंडिंग अप है तो जब रेजोल्यूशन पास हुआ। The company is dissolved after the completion of winding up proceedings. On the dissolution, the company ceased to exist. देखो बेटा, ये प्रोसीडिंग्स बहुत ऐसा नहीं है कि आज वाइंडिंग अप प्रोसीडिंग स्टार्ट हुई तो दो दिन बाद खत्म हो जाएगी। ना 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 ना, तो साल का टाइम तो वैसे ही लॉ ने इसको दे देना लिक्विडेटर को, ये इतना लेंथी प्रोसेस है। तो वो कहता है कमेंसमेंट कब हुई वाइंडिंग अप की? कहता है जिस टाइम पे ये हो गया। खत्म कब हुई? कहता है जब फाइनल ऑर्डर आ जाएगा, उसे हम कहते हैं फाइनल ऑर्डर ऑफ डिसोल्यूशन। जब डिसोल्यूशन का फाइनली सारा प्रोसेस मुकम्मल हो जाएगा, इस बंदे ने रीजनिंग का समझ आ गई, इस बंदे ने आया, इस बंदे की अपॉइंटमेंट हुई, सैलरी लेता रहा, टाइम फ्रेम के अंदर रिपोर्टिंग की, रिपोर्ट करके उसने कहा अब कंपनी बंद कर दें, ऑर्डर आया जी कंपनी बंद कर दो, वो होता है फाइनल डिसोल्यूशन का ऑर्डर कि अब कंपनी बंद हो गई, तो वो है, वो उसकी बात कर रहा है, ठीक है, उसके बाद कंपनी चलना बंद हो जाएगी, इट सीज टू एग्जिस्ट। अच्छा हाँ, ये ज़रूर है, आप आपके ज़हन में आ रहा होगा कि अगर उस वक्त कंपनी बंद होनी है तो फिर वाइंडिंग अप की कमेंसमेंट पे क्या होगा? बेटा यूजुअली कंपनी ऑपरेटिव रह सकती है अगर वो रहना चाहे। अगर कहीं लिक्विडेटर को ये रियलाइज हो जाए कि चलती चलाती कंपनी ज़्यादा अच्छी बिक सकती है तो वो इसको चलाते चलाते बेचेगा, रादर देन कि इसको क्लोज डाउन करके नुकसान करके फिर बेचे। और अगर उसे लगता है नहीं अभी बंद हो जानी चाहिए तो वो क्लोज कर देगा और फिर प्रोसेस चलता रहेगा और आखिर में कंपनी ऑपरेशन क्लोज हो जाएंगे, कंपनी चल रही होगी, ऑपरेशन बंद हो जाएंगे, हाँ कंपनी एग्जिस्ट करती होगी, लेकिन जो ही फाइनल डिसोल्यूशन का ऑर्डर आ गया कंपनी ख़त्म, उसके बाद कंपनी एग्जिस्ट नहीं करती। कहता है मोड्स ऑफ वाइंडिंग अप, तीन मोड्स हैं, बाय कोर्ट, वॉलंटरी और subject to the supervision of court. अब आगे वो बात कर रहा है circumstances in which, page number है 240, learning objective 1.2, circumstances in which a company may be wound up by court. कौन कौन से ऐसे रीजंस हैं जिनमें कंपनी जो है, कोर्ट जो है वो कंपनी को वाइंड अप करवा देगा। तो आगे वाले रीजंस पढ़ने लगे हैं बेटे। इस रीजंस को, इस रीजंस की वजह मतलब क्या है कि हम वो सर्कमस्टांसेस पढ़ने लगे हैं जिसमें कोर्ट जंप इन करेगा और जंप करके कंपनी को वाइंडिंग अप कराने की तरफ चला जाएगा। लो जी, जरा पढ़ते हैं, डेंजरस सी बातें हैं, लेकिन मुझे उम्मीद है आपको मैंने कहीं ना कहीं पीछे कुछ ना कुछ बताया हुआ उस हवाले से लिंक करती जाएंगी। लो जी, पहली चीज, if the company has by special resolution resolved that the company be wound up by the court, कहते हैं अगर मेंबर ये रिजॉल्व कर लें कि हम कंपनी बंद कराना चाह रहे हैं लेकिन कराएंगे भी कोर्ट से, तो फिर वो रेजोल्यूशन पास करेंगे for the dissolution of the company by the court. तो उस केस में कोर्ट खुद ब खुद कहेगा खुशामदीद और आ जाएगा कंपनी बंद कराने के लिए। दूसरी बात, If default is made in delivering the statutory report to the registrar in holding the statutory meeting, कहते हैं अगर स्टेचुरी रिपोर्ट डिलीवर ना हुई रजिस्ट्रार को या स्टेचुरी मीटिंग कंडक्ट ना हुई, मतलब अगर आपको याद हो तो मीटिंग वाले चैप्टर में हमने पढ़ा था कि तीन तरह की मीटिंग्स होती हैं, number one statutory meeting, number two annual general और number three extraordinary general meeting. इसके अलावा class meetings, class meeting, committee की मीटिंग्स, वो अलग चीज़ है। ये तीन मेजर कमेटीज हैं, मीटिंग्स हैं, ठीक है, मीटिंग्स हैं। वो कहते हैं स्टेचुरी मीटिंग होल्ड ना की तुमने, टाइमलाइन गिवन है वो चैप्टर में, होल्ड ना की तो भी तुम्हारी कंपनी वाइंड अप होगी बाय the court, और अगर तुमने रिपोर्ट सबमिट ना की, इसका मतलब देखो वहां पे जो रिपोर्ट का सेक्शन आपको बताता था कि आपने रजिस्ट्रार को रिपोर्ट सबमिट करनी है, उसे यहां पे इतनी सख्त सजा के साथ लिंक अप किया जा रहा है कि अगर तुमने रिपोर्ट सबमिट ना की तो तुम्हारी कंपनी क्या करा देंगे, बंद करा देंगे। If default is made in holding any two consecutive annual general meeting, अगर आपको याद हो तो मैं जब एजीएम पढ़ा रहा था मैंने आपको तब कहा था कि एक होती है फर्स्ट एजीएम और एक होती है सबसीक्वेंट एजीएम। तो वो आपको यही समझाना चाह रहा है कि अगर कोई भी दो एजीएम आपने एनुअल जनरल मीटिंग यानी दो साल general meeting annual general meeting ना हुई तो समझ लो कोर्ट खुद ही चला जाएगा वाइंड अप कराने के लिए। और, और आखिर में देख लो वर्ड हर एक के आखिर में और लिखा हुआ है, इसका मतलब है कोई एक कंडीशन भी पूरी हुई इन सारी क्लॉजेज में से तो कंपनी वाइंड अप हो जाएगी या कोर्ट आ जाएगा, जंप इन कर जाएगा for dissolution of the company. फिर कहता है जी, कहते हैं, sorry, if the company has made a default in filing with the registrar, अब आपने क्या डिफॉल्ट कर दिया, its financial statement annual return for immediately preceding two consecutive financial year. कहता है आपने पिछले दो सालों की कंसेक्टिव सालों की या तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट जमा नहीं कराई या एनुअल रिपोर्ट जमा नहीं कराई। बेटा अब यहाँ पे बड़ी गौर से पहले दो बातें समझ लो। एक तो कंसेक्टिव ईयर का मतलब क्या है, यानी साथ साथ, यानी मैं ये कह रहा हूँ कि 2022 में खड़े होकर मैं ये देख रहा हूँ 2021 और 2020 इन दो सालों की एजीएम, या मैं कह रहा हूं इन दो सालों में वो फाइनल अकाउंट वाला अकाउंट्स एंड एनुअल रिटर्न वाला चैप्टर है जो भी हमने इससे पीछे खत्म किया, वो क्या हमें सजेस्ट करता था, वो हमें यही तो सजेस्ट करता था कि आपने अकाउंट सबमिट कराने, और फिर मैंने इनका लिंकेज भी सिखाया था कि कैसे अकाउंट्स नोटिस के साथ जाते हैं और फिर अगला प्रोसेस चलता है। तो बेटा वो यही कहना चाह रहा है कि अगर तुमने एजीएम दो साल कंडक्ट ना की कंसेक्टिव, तो तब मैंने एक कर ली एक नहीं की तो एक की गुंजाइश है, कोई मसला नहीं। मतलब तुमने 2019 में कंडक्ट नहीं की, 2020 में कर ली, 2021 में नहीं की, कोई मसला नहीं है, 2022 में कर लेना। लेकिन दो कंसेक्टिव हुई तो कोर्ट जंप इन कर जाएगा। इसी तरह तुमने फाइनेंशियल स्टेटमेंट जमा करानी थी, तुमने 2019 की नहीं कराई, 2020 की करा दी, 2021 की नहीं कराई, 22 की करा दी, तुम्हें फाइन पड़ सकता है, पेनल्टी पड़ सकती है, लेकिन तुम्हें डिसोल्यूशन की तरफ लीड नहीं किया जाएगा। लेकिन अगर तुमने 2019 की नहीं कराई, 20 की नहीं कराई, तो यकीन जानो 21 के अंदर तुम्हारा कोर्ट जंप इन करेगा और तुम्हारी कंपनी को वाइंड अप कराने की तरफ चला जाएगा। ठीक है। और एनुअल रिटर्न से क्या मुराद है आपको याद है? एनुअल रिटर्न का लास्ट टॉपिक था उस चैप्टर के अंदर जिसमें हमने पढ़ा था रिटर्न, एनुअल रिटर्न दो तरह की हो सकती है, कंपनी हैविंग शेयर कैपिटल और company not having share capital. और हैविंग शेयर कैपिटल वाली के दो फॉर्म्स थे जो मैंने आपको बताए थे, फॉर्म ए और फॉर्म 29। मैंने कहा था ये दो फॉर्म्स को हम एनुअल रिटर्न का नाम देते हैं। तो वो एनुअल रिटर्न तुमने जमा ना कराई तो तब भी तुम टंग दिए जाओगे। अगली बात, इफ द नंबर, अभी देख लो अभी तक कोई ऐसी पॉइंट नहीं आया जो हमने पहले ना पढ़ा हो, हमने किसी ना किसी चैप्टर में कोई ना कोई पॉइंट डिस्कस किया हुआ है। If the company, if the number of member is reduced in case of a public company below 3, हमें पता है कि प्राइवेट कंपनी के केस में कितने मेंबर हैं, 2, पब्लिक के केस में 3, तो वो यही तो कह रहा है कि पब्लिक के केस में अगर 3 मेंबर से कम हुए या प्राइवेट के केस में 2 से कम हुए तो समझ लो तुम्हारी कोर्ट खुद ब खुद आएगा और तुम्हारी कंपनी को वाइंड अप करा देगा। फिर कहता है if the company is unable to pay its debt, company अपने डेट पे करने के काबिल नहीं है तब भी कंपनी कोर्ट बंद करा देगा। फिर अगली बात करते हैं इफ द कंपनी इज, इससे पहले मैं जी क्लॉज से पहले एच और आई पढ़ रहा हूँ ताकि आसान आसान वाली क्लॉजेस खत्म कर दूं सारी। If being a listed company it ceases to be such a company, अगर आप लिस्टेड हो और आपकी लिस्टिंग खत्म हो गई है, ठीक है, और या कंपनी खत्म हो गई है तो इनफैक्ट आप वाइंडिंग अप की तरफ चले गए हो, ठीक है। वैसे यूजुअली लिस्टिंग कंपनी जब डीलिस्ट होती है तो यूजुअली वो लीड हो जाती है टूवर्ड्स वाइंडिंग अप। इसी तरह जो लाइसेंस्ड बेस्ड कंपनीज होती हैं, अगर आपको याद हो सेक्शन 42 की कंपनी हमने पढ़ी थी तो हमने ये भी पढ़ा था कि जो ही लाइसेंस रिवोक होगा कंपनी वाइंडिंग अप होने की तरफ चली जाएगी, अगर आपको याद हो चैप्टर 1 के अंदर हमने पढ़ा था। तो कहता है if the court is of the opinion that it is just and equitable that the company should be wound up, अगर कोर्ट को कहीं भी लगे कि इसको वाइंड अप होने की ज़रूरत है, ये पब्लिक इंटरेस्ट में काम नहीं करी, ये ठीक नहीं है, इट वुड बी जस्टिफाइड कि अगर हम इसको बंद कर दे तो वो बंद करा देगा। फिर कहते हैं if the company ceases to have a member, ये तो बात पहले भी पढ़ ली कि अगर उसके मेंबर ही ना रहे। फिर वो कहते हैं जी if the sole business of the company is the licensed activity, कौन सी बेटा, बहुत सी कंपनीज हैं, कौन कौन सी हैं, सेक्शन 42 की कंपनी है, इसके अलावा नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनीज हैं जो सारी की सारी लाइसेंस बेस्ड होती हैं, अगर उनका लाइसेंस खत्म हो जाए तो कंपनी की एग्जिस्टेंस का सवाल ही पैदा नहीं होता। तो यूजुअली यही वो कहना चाह रहा है कि if the sole business of the company is a licensed activity and it cease to operate consequent upon the revocation of licence, और उनका लाइसेंस रिवोक कर दिया गया है बाय द अथॉरिटी, तो कहता है जब लाइसेंस रिवोक हो गया तो वो ऑपरेट नहीं कर सकते।
और कहता है granted by the commission, licence granted by the commission और एनी अदर लाइसेंसिंग अथॉरिटी। कहता है वो लाइसेंस कमीशन ने अलाउ किया हो तो उन्होंने रिवोक कर दिया है, या कोई और अथॉरिटी ने अलाउ किया हो या उन्होंने रिवोक कर दिया है। जब लाइसेंस गया तो ऑपरेशन भी खत्म, ऑपरेशन खत्म तो आप वाइंडिंग अप की तरफ मूव कर जाएंगे। लेकिन ऐसी वाइंडिंग अप में आपका कोर्ट इन्वॉल्व हो जाएगा, जंप इन करेगा और आपकी वाइंडिंग अप की प्रोसीडिंग स्टार्ट कर देगा। अगली बात, if the licence granted for association not for profit to the company, लीजिए उसने अलग से भी बात कर दी ताकि आप भूल ना जाएं कहीं सेक्शन 42 को। उसने कहा for for not for profit to a company has been revoked और such company has failed to comply with any of the provision of section 43, या उसने सेक्शन 43 की कंडीशन को मीट करने से आ, में फेल हो गई, और where a company licensed under section 42 is being wound up voluntarily and its liquidator has failed to complete the proceedings. या अच्छा, अब यहां तक जरा समझिएगा। पहली बात उसने कही है if the licence granted for association has been revoked, licence दिया हुआ था रिवोक हो गया। दूसरी बात, और such company has failed to comply with any of the provision of section 43, section 43 के अंदर जो कंडीशन मेंशन है वो कंप्लीट नहीं की, वो कंप्लाई नहीं की, वाइंड अप। और देखें बार बार कंडीशन एक ही क्लॉज के अंदर कंडीशंस गिवन है। आगे कहता है और where a company licence under 42 is being wind up voluntarily, 42 की कंपनी है, एसोसिएशन नॉट फॉर प्रॉफिट है, मेंबर ने खुद विश कर लिया है कि वो इसे क्लोज करना चाहते हैं, and its liquidator has failed to complete the proceedings within the period of 1 year from the date of commencement of his winding up। कहता है लेकिन उसके लिक्विडेटर ने एक साल हो गया उससे काम खत्म नहीं हो रहा। एक साल कहां से? कमेंसमेंट ऑफ वाइंडिंग अप से, यानी जिस डेट के ऊपर वॉलंटरी रेजोल्यूशन पास हुई, ये रेजोल्यूशन पास हुई, आपकी वाइंडिंग अप कमेंस होगी। जो ही कमेंस होगी, आज से लेकर एक साल तक अगर वाइंडिंग अप की प्रोसीडिंग लिक्विडेटर ने मुकम्मल नहीं की तो कंपनी वाइंडिंग अप हो जाएगी बाय the court. यानी समझने, ज़रा थोड़ी सी समझने वाली बात है बेटा, सेक्शन 42 की कंपनी है, मेंबर विश कर रहा है उसे वॉलंटरीली डिसॉल्व करने का, मेंबर ने रेजोल्यूशन पास कर लिया, कमेंसमेंट स्टार्ट हो गई, लिक्विडेटर मेरी जान को आ गया, कंपनी में आके बैठ गया और अपना काम स्टार्ट कर दिया। लिक्विडेटर से एक साल में काम खत्म नहीं हुआ तो फिर ये वॉलंटरी वाइंडिंग अप तो एक अपनी ये जितनी भी स्टार्ट हुई थी ये वॉलंटरी वाइंडिंग अप थी, अब ये खत्म हो जाएगी और इसकी जगह कोर्ट आ जाएगा, फिर कोर्ट अगली प्रोसीडिंग्स को चलाएगा। ये इस लाइन का मतलब था बेटे। अगली बात चलते हैं जी, कहते हैं if a listed company suspend its business for a whole year, एक लिस्टेड कंपनी ने अगर एक साल के लिए अपने बिजनेस को कंटिन्यू ना किया या सस्पेंड किया तो उसकी उसकी ऐसी की तैसी हम उसके बिजनेस ऑपरेशन या उसकी कंपनी को ही बंद करा देंगे, ये कोर्ट का कहना है। ले जी, एक सर्कमस्टांसेस पीछे रह गए हैं जो हमने नहीं पढ़े थे, थोड़े से लेंथी थे तो मैंने कहा मैं ज़रा आपको पहले आसान आसान डिस्कस कर लूँ। If the company is conceived or brought forth for or it has been carrying on, तो बेटा इसको इतनी मुश्किल लाइन को आसान कर लीजिए, यूँ लिख लीजिए कि company, if the company is carrying on unlawful or fraudulent activities, तो काट लीजिए बाकी लाइन और सिर्फ लिख दें if the company is carrying on unlawful और फ्रॉडुलेंट एक्टिविटीज़। तो अगर कंपनी फ्रॉड में इन्वॉल्व है या अनलॉफुल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व है तो जनाब आपकी वाइंडिंग अप तो कंफर्म है। फिर carrying on business prohibited by law for the time being in force in Pakistan और restricted by any law, rules और regulation for the time being in force in Pakistan. तो बेटा इस लाइन को भी आसान कर लें और रिस्ट्रिक्टेड के बाद वाली लाइन काट दें, यानी इसको आसान करके यूँ लिख लें इफ द कंपनी is, यानी ऊपर लिखा हुआ if the company is carrying on business prohibited by any law for the time being in force in Pakistan, यानी कि जो भी लॉ है आप उसकी धज्जियाँ उड़ा रहे हैं या लॉ ने जिस एक्टिविटी से मना किया हुआ आप वो एक्टिविटी परफॉर्म कर रहे हैं। Conducting its business in a manner oppressive to the minority members, बेटा आप कोई ऐसा काम कर रहे हैं जो माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स को डिस्टर्ब कर रहा है। माइनॉरिटी शेयर होल्डर कौन होते हैं बेटा? टेन परसेंट जिनके पास होल्डिंग होती है उससे ऊपर वालों को मेजर शेयर होल्डर कहा जाता है। मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, कंपनी के अंदर टेन परसेंट से ज़्यादा अगर हो, अगर सपोज मेरी शेयर होल्डिंग ट्वेल्व परसेंट की है तो मुझे मेजर शेयर होल्डर कंसिडर किया जाता है। तो टेन परसेंट से नीचे वालों को माइनॉरिटी शेयर होल्डर कहा जाता है कि उनमें अपनी आवाज़ बुलंद करने का इतनी पावर नहीं होती, उनके पास इतना टैक्का नहीं होता कि वो आपको कुछ कह सकें। तो कहता है कि आपने कुछ ऐसा किया है जो कि माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स को डिस्टर्ब कर रहा है, जिस तरह, लेकिन आगे उसने एक बात गलत लिख दी हुई है इस क्लॉज में, वो करेक्ट कर लें। पेज नंबर टू फोर्टी पे ही हूँ बेटा, जी क्लॉज का सब क्लॉज थ्री है। वो कहते हैं member together holding not less than ten percent of the equity share. बेटा इसको लिख दें not more than, minority members वो होते हैं जिनके पास दस परसेंट से ज़्यादा ना हो। तो minority members mean member together holding not less than, not more than ten percent of the equity share. तो उसने not less लिख दिया हुआ, not more कर दें तो आपकी सेंटेंस स्ट्रक्चर जो है वो ठीक हो जाएगा, ठीक है। तो not more than ten percent of the share capital और person concerned with the formation और promotion of the company और run and managed by the person who fail to maintain proper and true accounts, यानी ऐसे लोग जो, ऐसे लोग चला रहे हैं जिन जो कि प्रॉपर अकाउंट्स नहीं बना रहे, फ्रॉड कमिट कर रहे हैं, मिसफिसेंस कर रहे हैं, मॉलफिसेंस, ये सब उसी फ्रॉड की कैटेगरी में इन्वॉल्व होता है in relation to the company. और managed by the person who act who refuse to act according to the requirement of the memorandum और आर्टिकल और प्रोविजन ऑफ एक्ट। और ऐसे लोग हैं जो मेमोरेंडम की धज्जियाँ उड़ा रहे हैं, उसकी पैरवी नहीं कर रहे, आर्टिकल्स को नहीं फॉलो कर रहे, और fail to carry out the direction और decision of the commission, commission के डिसीजन को फॉलो नहीं कर रहे, रजिस्ट्रार को नहीं मान रहे, तो जनाब ऐसी कंपनी को भी बंद हो जाना चाहिए। तो ये वो रीजंस हैं जहाँ पे कोर्ट जंप इन करेगा और जंप इन करके कंपनी को बंद कराने की तरफ चला जाएगा।
बेटा एग्जाम्पल नंबर वन और टू एक दफ़ा आप खुद पढ़िए, आसान सी एग्जाम्पल्स हैं, होपफुली आपको समझ आ जाएंगे इंशाल्लाह। अनलॉफुल एक्टिविटी पे आता हूँ, इसको याद करने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ बता देता हूँ कि अनलॉफुल एक्टिविटी है क्या। बेटा ये जो स्कीम्स होती हैं, जो लॉटरीज़ हैं, ये ये जो नेटवर्क मार्केटिंग कहते हो, ये अनलॉफुल एक्टिविटीज़ हैं। ये इन नेटवर्क मार्केटिंग क्या है कि आप एक पर्सन को कहते हो कि यार तुम दो बंदों को और लेके आओ मैं तुम्हें पैसे दूंगा, फिर उन दो को कहते हो तुम आगे से दो को लेके आओ मैं तुम्हें पैसे दूंगा। You are actually making a tree like that, और उनमें आप उनका डाटा इकट्ठा कर रहे होते हो लाइक this. एक पर्सन दो पर्सन को लेकर आया, फिर ये वाला पर्सन जो आया ये आगे दो को लेकर आया, ये वाला आगे दो को लेकर आया, फिर ये जो पर्सन है ये आगे दो को लेकर आया। तो ये वो लो, ये वो है नेटवर्क मार्केटिंग जो चल रही है। इस नेटवर्क मार्केटिंग में आपको अगले दो बंदे घेरने के पैसे मिलते हैं, कमीशन मिलता है, इसको आप नेटवर्क मार्केटिंग कहते हो। तो उसने यहाँ पे उसका जिक्र किया हुआ है। तो ये जो पैरा है अनलॉफुल एक्टिविटी, मेरी नज़र में इसमें से पेपर में कुछ नहीं आएगा। आप इसे काटना चाहें आप इसे काट दें, ये गलत चीज़ उन्होंने आपके सिलेबस में अभी तक डाल के रखी हुई है। और सी फैब के कैफ के लड़के, फाइनल सी फैब के लड़के को समझाना आसान है, लेकिन इसको याद करना आसान नहीं है। मैं पढ़ देता हूँ। The promotion or carrying of any scheme or business however so described shall be deemed to an unlawful activity. कहते हैं जो नीचे बिजनेस बताए हैं मैंने या जो स्कीम्स बताई हैं ये अनलॉफुल हैं। Whereby in return for a deposit or contribution, whether periodically or otherwise, of a sum of money in cash or by means of coupon, certificate, ticket, blah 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 blah, उसने आखिर में लिखा हुआ है determined by chance or lottery or any other like manner is assured or promised. तो लॉटरी है, इसके अलावा पॉन्जी स्कीम्स हैं, पैरामिड स्कीम्स हैं, एम एल एम मार्केटिंग की बात की है। तो आप ये अब आगे पढ़ेंगे तो आपको समझ आ जाएगा ये सिर्फ उन स्कीम्स के नाम ले रहा है जिनको मैंने शॉर्ट करके समझा दिया कि लॉटरी, आपकी पॉन्जी स्कीम्स जिसमें आप और आपकी वो जो फॉर एग्जांपल एम एल एम, जिस तरह उसने कहा मल्टी लेवल मार्केटिंग, वो ये नेटवर्क मार्केटिंग है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जिनमें ये सारी जो एक्टिविटीज़ हैं ये अनलॉफुल एक्टिविटीज़ समझी जाती हैं, ठीक है। तो इसमें से पेपर नहीं आएगा, आप इसे काटना चाहें तो काट दीजिए, उसमें कोई इतराज़ वाली बात नहीं है। अच्छा, आगे चलता हूँ। Company when deemed unable to pay its debt, company कब समझी जाएगी कि कंपनी अपने पैसे देने के काबिल नहीं है? यानी देखो ना, वाइंडिंग अप कराने का एक बहुत बड़ा रीज़न ये है कि हम कहते हैं यार कंपनी के पास पैसे नहीं है कि वो अपने वाजिबात अदा कर सके। तो हम कब समझेंगे कि कंपनी अपने वाजिबात अदा करने के काबिल नहीं है? तो चूँकि ये बहुत पुराना है अभी लिखा हुआ और उसमें अमेंडमेंट नहीं हुई, तो उसी कंपनीज एक्ट के अंदर भी ये बातें लिखी हैं जो आज की तारीख में जो शायद बहुत रीज़नेबल नज़र नहीं आएंगी। जिस तरह फॉर एग्जांपल अगर आप पहली बात पढ़ें तो उसने लिखा हुआ है कि क्रेडिटर अगर एक कंपनी को एक लाख रुपया उधार दे दे, एक लाख से ज़्यादा का उधार दिया हो और क्रेडिटर उससे मांगे और कंपनी उसे वापस ना कर सके, वापस ना कर सके मीन्स कितने दिनों में, तीस दिनों में वापस ना कर सके।
मैं दोबारा रिपीट करता हूँ, मैंने यही बोला कि अगर फॉर एग्जांपल क्रेडिटर ने किसी कंपनी को कोई उधार दिए हैं, गुड्स दिए हैं और उससे उधार पे, और जब उसकी ड्यू डेट आ गई और वो उससे मांगे और वो उसे कंपनी के पास पैसे ना हो वापस करने के लिए, और अगले तीस दिनों के अंदर अंदर जब उसने वाजिबात मांगे और उससे तीस दिनों के अंदर अंदर वो पैसे नहीं पे कर सका, तो हम कहेंगे कंपनी इस काबिल नहीं रही कि वो अपने वाजिबात पे करे। अब देखो, देखा जाए तो एक लाख रुपया आज के ज़माने में क्या कोई हैसियत रखता है कंपनी के हवाले से? बिल्कुल भी नहीं। तो ये पुरानी बात लिखी हुई है, तो ज़रा मैं पढ़ता हूँ, अब आपको समझ आ जाएगी। वो कहते हैं if a creditor to whom the company is indebted, यानी कंपनी जिसकी कर्जदार है, in a sum exceeding rupees one hundred thousand, एक लाख रुपए से ज़्यादा। अच्छा, अब इसको एक यूँ भी समझा जा सकता है, ये एक तरीका तो ये है। दूसरे इंटरप्रिटेशन में इसको अगर इस तरीके से करूं कि एक लाख रुपए से ज़्यादा की बात कर रहा है, एक लाख रुपए से कम की बात नहीं कर रहा, वो ये कहना चाह रहा है एक लाख से ऊपर का डेट होना चाहिए तो मैं कहूँगा कि कंपनी वाइंडिंग अप की तरफ। एक लाख से नीचे का हुआ तो फिर वो डेट ड्यू नहीं है, या, या वो कहूँ वाइंडिंग अप की तरफ नहीं जाएंगे लेके इसको। तो यूँ भी इसकी इंटरप्रिटेशन एक अच्छे अंदाज से की जा सकती है। The company is indebted in a sum exceeding rupees 100,000 then due, has served the company, और उसने कंपनी को एक नोटिस सर्व किया by causing the same to be delivered by registered post, registered post या किसी और तरीके से, at his registered office address, उसके रजिस्टर्ड ऑफिस में, a demand under his hand, उसने एक डिमांड नोटिस लिखा है कि मुझे डिमांड की है कि मेरे पैसे दे दो, demand to duly given if it is signed by an agent or legal adviser duly authorized on behalf of the creditor. अच्छा, डिमांड जो है वो उसके बिहाफ पे उसका लीगल एडवाइज़र भी दे सकता है और उसके बिहाफ पे कोई और भी दे सकता है जिसको उसने एजेंट को ऑथराइज किया हो। Requiring the company to pay the sum, require कर रहा है कंपनी से कि मुझे पैसे दे दो, सो ड्यू जो कि ड्यू हैं, and the company has for thirty days thereafter, और कंपनी तीस दिनों के बाद भी neglected to pay the sum, यानी वो तीस दिनों के बाद उसे कह भी दिया तब भी तीस दिनों तक पेमेंट नहीं की, और टू सिक्योर और compound for it to be a reasonable satisfaction of the creditor, या क्रेडिटर की सेटिस्फेक्शन के लिए उसने कोई एक्शन नहीं लिया, तो दोनों केसेस में वो कहता है कि हम ये समझेंगे कि कंपनी अपने कर्ज देने के औकात में नहीं है, कंपनी इस पोजीशन में नहीं है कि वो अपने वाजिबात पे कर सके। तो इसकी बेटर इंटरप्रिटेशन यही बनती है फिर जो मैं कर रहा हूँ कि बेटे जो सेकंड इंटरप्रिटेशन है कि एक लाख से ऊपर वाले कर्ज के लिए तो हम कहेंगे कि company is unable to pay that, लेकिन अगर कर्ज एक लाख से कम का हुआ तो प्लीज़ ऐसे मत ब्लेम दीजिएगा, ये उसकी इज्जत, वो कहते हैं हद के इज्जत होता है क्या दावा होता है वो हो जाएगा बिल्कुल। सो अगली बात वो कहता है if the if the execution or other process issued or a decree or order of any court or any other competent authority in favour of a creditor of the company is returned unsatisfied in whole or in part, कहते हैं या फिर कोर्ट ने कोई ऑर्डर जारी किया हो मुझ जैसे बंदे को, और मैंने अगर सपोज मुझे ऑर्डर आया है कोर्ट का और मैं कोर्ट के ऑर्डर में उन्होंने कहा है कि क्रेडिट फलां क्रेडिटर को पैसे पे करो और मैं फिर भी पे नहीं कर रहा, देखो ना, if it is, if execution or other process issued on the decree or order, court का एक ऑर्डर आया है और एनी अदर कॉम्पिटेंट अथॉरिटी या कोई और कॉम्पिटेंट अथॉरिटी का in favour of a creditor, creditor की फेवर में ऑफ अ कंपनी, ठीक है, कि वो क्रेडिटर की फेवर में कि भाई उस क्रेडिटर को पैसे को पे करो, is returned unsatisfied in whole or in part, और वो मैं कंपनी पे करने की पोजीशन में नहीं है, कंपनी ने उस क्रेडिटर को कोर्ट के ऑर्डर के बाद भी पे नहीं किया। If it is proved और if it is, और फिर कोई तीसरी बात, यानी तीनों में से कोई एक भी पूरी हो तो कंडीशन पूरी हो जाएगी। तीसरी में वो कहता है if it is proved to the satisfaction of the court that the company is unable to pay its debt, in determining whether the company is unable to pay its debt, the court shall take into account the contingent and prospective liabilities of the company. तो कहते हैं तीसरी इंपॉर्टेंट बात कि कोर्ट की सेटिस्फेक्शन के लिए कोर्ट को अगर ये लगे कोर्ट सेटिस्फाइड है कि ये पन-, ये कंपनी अब पैसे पे करने की, अ, पोजीशन में नहीं है, तो कोर्ट क्या करेगा, कोर्ट शैल टेक इन, और ये डिटरमिन करने के लिए कि आप वाकई ये कंपनी इस पोजीशन में नहीं है, वो डिटरमिन करेगा उसकी कंटिंजेंट लायबिलिटी भी और प्रोस्पेक्टिव भी। कंटिंजेंट क्या होती है, depend upon the happening of some any past event. अगर आपने थोड़ा सा भी अकाउंटिंग पढ़ ली हो तो वो कंटिंजेंट लायबिलिटीज़ का कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा कि प्रेजेंट ऑब्लिगेशन डिपेंड करती है पास्ट इवेंट के ऊपर, ठीक है। सो और अभी, अ, अ, अब पास्ट ऑब्लिगेशन तो है, यूँ कह लो, चलो इसको यूँ समझा देता हूँ कंटिंजेंट लायबिलिटी को कि पास्ट इवेंट तो एग्जिस्ट करता है बट अभी ये पता नहीं है कि ऑब्लिगेशन रेज होगी कि नहीं होगी। सपोज मैं कहता हूँ आपका एक लॉ का एक केस है जो कोर्ट में चल रहा है, आपको नहीं पता कि उसमें आपको कितनी पेनल्टी पड़ेगी और अगर पड़ेगी भी कि नहीं पड़ेगी, तो ये कंटिंजेंट लायबिलिटी। और प्रोस्पेक्टिव लायबिलिटी है कि जो फ्यूचर की अभी लायबिलिटी से आपने चार महीने बाद का कॉन्ट्रैक्ट किया हुआ उसमें आपने कुछ पैसे पे करने हैं, वो प्रोस्पेक्टिव लायबिलिटी यानी फ्यूचर की लायबिलिटी कहलाती है। तो दो तरह की लायबिलिटीज़ की बात की, एक तो कंटिंजेंट जिसमें प्रेजेंट ऑब्लिगेशन है या नहीं है, अभी डिपेंडेंट है, अभी आइडिया नहीं है, पास्ट इवेंट तो एग्जिस्ट करता है, प्रेजेंट ऑब्लिगेशन अभी है या नहीं है, तो ये एक प्रॉब्लम है। और प्रोस्पेक्टिव है जो फ्यूचर की लायबिलिटी है, तो कहता है कोर्ट इन दोनों लायबिलिटीज़ को कंसिडर करेगा फॉर डिटरमिंग के वेदर ये कंपनी अनेबल है कि टू पे इट्स डेट और नॉट। अब मैं यहाँ पे कंक्लूड ये कर रहा हूँ कि तीन एलिमेंट्स हैं जिसमें हमने ये देखा कि एक लाख से ऊपर का कर्ज हो और कंपनी तीस दिनों में ना दे सके जब क्रेडिटर ने मांगा और आप उससे तीस दिनों में नहीं पे कर सके तो आप अनेबल हो। दूसरी बात, कोर्ट ने आपको ऑर्डर जारी किया, आप तब भी पे नहीं कर सके। और तीसरी बात कि अगर आपने आ, आ, तीसरे सिनेरियो ये था कि आपने आ, कोर्ट ने आ, ये डिटरमिन करना है कि आप अनेबल हो, तो अनेबल डिटरमिन करने के लिए वो आपकी कंटिंजेंट लायबिलिटी को भी डिटरमिन करेगी और आपकी प्रोस्पेक्टिव लायबिलिटी को भी। एग्जाम्पल प्रैक्टिस क्वेश्चन वन, ये पास पेपर का क्वेश्चन है, प्लीज़ एक दफ़ा इसको गो थ्रू कीजिएगा। इंशाल्लाह यहीं से आगाज़ करेंगे। अल्लाह ताला आप सबको आसानी अता फरमाए और आसानी बांटने की तौफीक अता फरमाए। Thank you.